हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 24 August 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आज कंप्लीट वीडियो ध्यान से देखें क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट, इसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी? स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट, इसकी स्थापना की गई थी 1991 में, 1991 में। चर्चा में क्यों है? क्योंकि हाल ही में वर्ल्ड वाटर वीक मनाया गया है। किसके द्वारा? स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट द्वारा। देखिए 1991 से वर्ल्ड वाटर वीक मनाया जाता है। इस बार 23 से लेकर 27 अगस्त के बीच में वर्ल्ड वाटर वीक को मनाया गया है डिजिटल फॉर्मेट में। पर्पस क्या है इसका? पर्पस है ग्लोबल वाटर क्राइसिस, इसके विषय में लोगों को अवेयर करना। इस बार थीम क्या है वर्ल्ड वाटर वीक का? बिल्डिंग रेजिलियंस फास्टर। क्या? Building resilience faster. कौन मनाता है world water week? Stockholm international water institute. स्थापना हुई थी 1991 में, हेडक्वार्टर है स्टॉकहोम में और डायरेक्टर इंपॉर्टेंट नहीं हमारे लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ओनम किस राज्य का विशेष त्योहार है? तो ओनम और पोंगल दो साउथ इंडियन फेस्टिवल हैं जो बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में। ओनम है केरल का और पोंगल है किसका? तमिलनाडु का। आज हम ओनम पढ़ते हैं। नौका दौड़ होती है ओनम में, याद रखिएगा। ओनम केरला में सेलिब्रेट किया जाने वाला मलयाली कम्युनिटी के लिए बहुत फेमस त्योहार है। मलयाली कम्युनिटी द्वारा पूरे वर्ल्ड में सेलिब्रेट किया जाता है, लेकिन इंडिया में केरल के लिए बहुत बेहतरीन त्यौहार है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 10 दिन तक तो चलने वाला ये त्यौहार है जो भगवान विष्णु का वामन अवतार था ना, बावन अंगुल के जो बौने बने थे जिसमें, ठीक है, और किंग महाबली भी वापस आए थे, तो उनको देखते हुए ये ओनम सेलिब्रेट किया जाता है, जो कि हार्वेस्ट सीजन की शुरुआत को बताता है। नौका दौड़ ओनम पे ही होती है, ये जरूर याद रखिएगा। ओनम की शुरुआत होती है अथम से, अथम से शुरुआत होती है, याद रखिएगा, और एंड कब होता है? थिरुवोनम पे, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। तो जो अथम है इसमें येलो फ्लावर्स का यूज किया जाता है जिसका नाम होता है पोकलम, बस इतना ही याद रखिएगा। तो ओनम मलयाली कम्युनिटी का फेस्टिवल है, 10 दिनों तक चलेगा। रिसेंटली शुरुआत हो रही है कहाँ पे? केरला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए payment gateway, payment gateway system में कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशंस प्रोवाइड करने के लिए किस बैंक ने पेटीएम के साथ पार्टनरशिप की है? तो हाल ही में एचडीएफसी बैंक ने पेटीएम के साथ पार्टनरशिप की है, जो आपके पेमेंट गेटवे होते हैं उन पे या उनके लिए कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन प्रोवाइड करेगी। ये देख लीजिए, एचडीएफसी बैंक और पेटीएम आपस में पार्टनरशिप की है ताकि जितने भी आपके पेमेंट गेटवे हैं, पॉइंट ऑफ सेल मशीन्स हैं या फिर क्रेडिट प्रोडक्ट्स हैं, उन पर कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशंस प्रोवाइड किया जा सके। बहुत स्मार्ट हब वगैरह है एचडीएफसी बैंक के साथ ही साथ पेटीएम का तो पेमेंट गेटवे है ही है, तो आपस में इन्होंने कॉम्बिनेशन कर लिया या फिर पार्टनरशिप कर ली है ताकि payment gateway, point of sale या फिर क्रेडिट प्रोडक्ट से रिलेटेड सॉल्यूशंस प्रोवाइड किया सकें। एच डी एफ सी बैंक की बात करते हैं, 1994 में स्थापना हुई, मुंबई में हेडक्वार्टर है। शशिधर जगदीशन इसके सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टैलेंट सर्च कैंपेन किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च किया गया है? स्पोर्ट को बढ़ावा देने के लिए एमपी गवर्नमेंट ने टैलेंट सर्च कैंपेन लॉन्च किया है। किसने? एमपी गवर्नमेंट ने। देख लीजिए, एमपी गवर्नमेंट द्वारा टैलेंट सर्च कैंपेन लॉन्च किया गया है 18 स्पोर्ट एकेडमीज में। पर्पस क्या है? स्पोर्ट पर्सनालिटीज को सर्च किया है ताकि एमपी के लोग भी गोल्ड जीते हैं ओलंपिक में, इसीलिए टैलेंट सर्च कैंपेन लॉन्च किया गया है और लगभग 50,000 प्लेयर्स इन्होंने, इन्होंने इसके लिए अप्लाई किया है। तो टैलेंट सर्च कैंपेन कहाँ पे लॉन्च किया है? एमपी। एमपी के चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान जी। नए गवर्नर कौन है? मगू भाई सी पटेल। बाकी कान्हा, बांधवगढ़, सतपुड़ा ये सारे टाइगर रिजर्व तो आप पता ही है, एमपी में है, कोई बताने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियो बोल्ट इंडिया का पहला indigenous motorised wheel chair vehicle है, इसको किसने डेवलप किया है? तो नियो बोल्ट इसको डेवलप किया है आईआईटी मद्रास ने। खास करके डिसेबल कम्युनिटी के लिए है आपका नियो बोल्ट। ये देख लीजिए, ये है आपका नियो बोल्ट 3 व्हीलर, इंडिया का first indigenous wheel chair vehicle है नियो बोल्ट। स्पीड क्या होगी? 25 kilometre per hour maximum speed होगी। 55,000 का प्राइस होगा इसको। आईआईटी मद्रास ने डेवलप किया है। लिथियम आयन बैटरी का यूज किया गया है। एक बार चार्ज करने पर 25 किलोमीटर ही चल पाएगा। तो आईआईटी मद्रास ने नियो बोल्ट डेवलप किया है जो इंडिया का first indigenous wheel chair vehicle है, खास करके डिसेबल कम्युनिटी के लिए जो कि लोकोमोटर डिसेबिलिटीज रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली कंट्री कौन बन गई है जिसने स्टील प्रोड्यूस किया है बिना कोल के यूज किए, यानी कोयला यूज किए बिना ही जिसने स्टील प्रोड्यूस कर दिया है? तो स्वीडन वर्ल्ड में पहली कंट्री बन गई है जिसने कोयला यूज किए बिना ही स्टील प्रोड्यूस किया है। ये देख लीजिए, स्वीडन वर्ल्ड की पहली कंट्री है जहां पर कोयला यूज किए बिना ही स्टील प्रोड्यूस किया गया है अपने कस्टमर्स के लिए। स्वीडन की कंपनी है जिसका नाम है हाइब्रिड। क्या नाम है? हाइब्रिड। तो ये वर्ल्ड की पहली कंपनी बन गई है जो कस्टमर्स को स्टील डिलीवर करेगी बिना कोल यूज किए। इसमें क्या हुआ है? Hydrogen breakthrough iron making technology use की गई है, जिसमें क्या होता है, 100% फॉसिल फ्री हाइड्रोजन का यूज किया जाता है। तो याद रखिएगा, स्वीडन वर्ल्ड की पहली कंट्री है और हाइब्रिड वर्ल्ड की पहली कंपनी है जो कि कोयला यूज किए बिना ही प्रोड्यूस कर रही है क्या? स्टील। स्वीडन की बात करें तो आप यहाँ मैप में देख लीजिए, यह स्वीडन, कैपिटल है स्टॉकहोम, करेंसी क्या है? क्रोना, प्राइम मिनिस्टर है स्टीफन लॉफेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जायर अल बहार हाल ही में इंडिया और किस कंट्री के बीच में, सॉरी इंडिया और कतर के बीच में जायर अल बहार एक्सरसाइज होने जा रही है, कौन सा एडिशन होने जा रहा है? सेकंड। ये देख लीजिए, सेकंड एडिशन हो जा रहा है इंडियन नेवी और कतर जो नेवी है उसके बीच में, किसका? जायर अल बहार। तो जायर अल बहार ये एक नेवल एक्सरसाइज है, इंडिया और कतर के बीच में होगा, इतना याद रखिएगा। तो सेकंड सीजन होने जा रहा है। फर्स्ट सीजन कब हुआ था? 2019 में।
पहली बार जायर अल बहार नेवल एक्सरसाइज इंडिया और कतर के बीच में कब हुई थी? 2019 में। इस बार सेकंड एडिशन होने जा रहा है। तो जायर अल बहार ये एक नेवल एक्सरसाइज है इंडिया और कतर के बीच में। कतर आप यहाँ मैप में देख सकते हैं, पर्शियन गल्फ में है। कतर की कैपिटल है दोहा, जहाँ पे फीफा वर्ल्ड कप होगा 2022 में। रियाल यहाँ के कैपिटल है और बाकी प्राइम मिनिस्टर आप पढ़ लीजिएगा, बहुत बढ़िया नाम है इनका। नेक्स्ट क्वेश्चन है mission domination an unfinished quest, ये बुक किसने लिखी है? अच्छा सॉरी, बोरिया मजूमदार के साथ मिलकर ये बुक किसने लिखी है? तो mission domination an unfinished quest, Boria Majumdar और कुशन सरकार ने ये बुक लिखी है। मिशन डोमिनेशन नाम याद रखिए, बस इतना ही, मिशन डोमिनेशन इस बुक को लिखा गया है बोरिया मजूमदार और कुशन सरकार। बुक का नाम और राइटर का नाम, क्या नाम है? मिशन डोमिनेशन। बुक का राइटर कौन है? बोरिया मजूमदार और कुशन सरकार। बाकी पब्लिश कौन करेगा? मेरे ख्याल से साइमन और स्कल्चर पब्लिकेशन ये लोग पब्लिश करेंगे, जो इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंपैक्ट समिट कौन ऑर्गेनाइज करेगा? तो world economic forum, world economic forum ये sustainable development impact summit organise करेगा। ये देख लीजिए, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा 20 से 23 सितंबर के बीच में जिनेवा स्विट्जरलैंड में, जहां पे इसका हेडक्वार्टर है, वहीं पर sustainable development impact summit organise की जाएगी, जो कि एनुअली ऑर्गेनाइज होती है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा एनुअल यानी वार्षिक रूप से sustainable development impact summit organise की जाती है। इस बार जिनेवा में ऑर्गेनाइज होगी। थीम क्या होगा? Shaping and equitable inclusive and sustainable recovery. Covid nineteen के बाद के प्रोविजन को बता रहा है। तो world economic forum sustainable development impact summit organise करने जा रहा है सितंबर में। कहाँ पे? जिनेवा में। थीम याद रखिएगा, shaping and equitable inclusive and sustainable recovery. देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो दावोस समिट है वो ईयरली होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इस बार दो हज़ार इक्कीस बाईस, हाँ दो हज़ार बाईस में होनी है दावोस समिट, मेरे ख्याल से थोड़ा सा कंफ्यूजन है। इस बार सिंगापुर में हो रही है, बस इतना याद रखिएगा, दावोस में नहीं हो रही। सेकंड टाइम ऐसा हो रहा है, पहली बार वॉशिंगटन में हुआ था 2005 के आसपास, अब सिंगापुर में हो रही है। अपकमिंग वीडियोस में या फिर पुरानी वीडियोस में मैं बता चुका हूँ कि कौन से ईयर की, क्योंकि 2021 में होनी थी, फिर कोविड आ गया तो मेरे ख्याल से इसको भी पोस्टपोन कर दिया गया। 2022 जनवरी में ही होनी है सिंगापुर में शायद, तो एक बार रिकन्फर्म कर लेंगे। वापस आते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंपैक्ट समिट कहाँ पे? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में। 1971 में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की स्थापना हुई थी। कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है, जो कि जिनेवा में है कोलोग्नी। क्लॉस श्वाब इसके चेयरमैन एंड लीडर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंटरनेशनल मिलिट्री टेक्निकल फोरम, पहले भी पढ़ा चुका हूँ, आर्मी 2021, ये किस किस कंट्री द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? तो ये एक तरह का मिलिट्री एग्जीबिशन है, इंटरनेशनल मिलिट्री टेक्निकल फोरम। इसको रशिया द्वारा होस्ट किया जाता है हर वर्ष। इस बार भी होस्ट किया जाता है मॉस्को, रशिया की कैपिटल में। तो आर्मी 2021 जो कि इंटरनेशनल मिलिट्री टेक्निकल फोरम है, इंडिया क्या कर रही है? अपने इंडिजिनियसली डेवलप्ड फाइटर एयरक्राफ्ट को इंडिया ने भेजा है, यानी कि तेजस को भेजा होगा और जो हेलीकॉप्टर वगैरह है उनको भी भेजा होगा। तो आर्मी 2021 इंटरनेशनल मिलिट्री टेक्निकल फोरम है, रशिया द्वारा होस्ट किया जाता है हर वर्ष। ये देख लीजिए, तेजस को भेजा, अर्जुन मेल बैटल टैंक जो है इनको भी भेजा, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल यानी नाग, हेलिना, इन सबको भी भेजा होगा। रशिया की कैपिटल है मॉस्को, करेंसी क्या है? रशियन रूबल। प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर पुतिन। और बैकॉल लेक आप याद रखिएगा वर्ल्ड की डीपेस्ट लेक है। और रशिया के जो प्रेसिडेंट हैं 2036 तक व्लादिमीर पुतिन रशिया के प्रेसिडेंट बने रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया के फर्स्ट सेलिब्रिटी जिन्होंने अमेजॉन एलेक्सा के लिए अपनी वॉइस दी है। तो पहले भी पढ़ा चुका हूं मैं, अमिताभ बच्चन, अमिताभ बच्चन जी इंडिया के पहले सेलिब्रिटी हैं जिन्होंने अमेजॉन एलेक्सा के लिए अपनी वॉइस दी है। ये देख लीजिए कितनी इंपॉर्टेंट हो जाती है किसी की आवाज़। एक टाइम था जब आप अमिताभ बच्चन जी को आकाशवाणी से निकाल दिया गया था इनकी आवाज़ के चलते ही कि आपकी आवाज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब बेकार सी है। लेकिन अब अमिताभ बच्चन की हेलो देवियों और सज्जनों आपने सुना ही होगा, ठीक है, वो कितनी अजीब सी। तो देखिए इंडिया के फर्स्ट सेलिब्रिटी बन गए हैं जिन्होंने अमेजॉन एलेक्सा के लिए भी अपनी आवाज़ दे दी है। और ये क्या लिखा है, cost of adding Amitabh Bachchan voice to Alexa. देखिए हमसे लोगों से ही ले रहे हैं, अगर आप अमिताभ बच्चन जी की वॉइस चाहते हैं तो पर ईयर आपको वन फोर्टी नाइन रुपीज़ पे करना होगा। तो अमेजॉन एलेक्सा अब अमिताभ बच्चन की वॉइस से चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफ्रीका में पहली बार ट्रैवल एंड टूरिज्म समिट किस कंट्री द्वारा होस्ट किया जा रहा है? तो अफ्रीका में पहली बार ट्रैवल एंड टूरिज्म समिट को साउथ अफ्रीका होस्ट कर रहा है। कौन? South Africa. देखिए साउथ अफ्रीकन जो टूरिज्म डिपार्टमेंट है वो अफ्रीका में पहली बार travel and tourism summit host करने जा रहा है। अफ्रीका में पहली बार ट्रैवल एंड टूरिज्म समिट हो रही है जिसको साउथ अफ्रीका द्वारा होस्ट किया जा रहा है। हाइब्रिड समिट होगी, बस इतना याद रखिएगा। क्यों? कोविड नाइन्टीन के बाद अब टूरिज्म प्रमोट करना इंपॉर्टेंट हो गया है, तो इसलिए साउथ अफ्रीका ने ट्रैवल एंड टूरिज्म समिट जो कि अफ्रीका की पहली ट्रैवल एंड टूरिज्म समिट है उसको होस्ट करना इंश्योर किया है। तो बस इतना याद रखिएगा, अफ्रीका की first, first ever travel and tourism summit कौन? साउथ अफ्रीका होस्ट करने जा रहा है। मैप में आप देख लीजिए साउथ अफ्रीका कैपिटल क्या है, बहुत सारी कैपिटल हैं, क्या बोले हम। अच्छा, ये ट्रैवल समिट कौन ऑर्गेनाइज करेगा? तो world travel and tourism council द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा। पहली बार अफ्रीका में ऑर्गेनाइज किया जाना जा रहा है। नाइनटीन नाइनटी में world travel and tourism council की स्थापना हुई थी, लंदन में इसका हेडक्वार्टर है। चेयरपर्सन है क्रिस्टोफर जे नशीटा। तो अफ्रीका में पहली बार हो रही है, हालांकि वर्ल्ड में पहले होती रही होगी, तो अफ्रीका में पहली बार जो हो रही है क्या ट्रैवल एंड टूरिज्म समिट, उसको साउथ अफ्रीका होस्ट करने जा रहा है। हालांकि इसको ऑर्गेनाइज करेगा world travel and tourism council. Africa जब भी आए तो याद रखिएगा इधर अगुलहास करंट है जो कि वार्म वाटर करंट है, और इधर बेंगुइला करंट है जो कि, अ, कोल्ड वाटर करंट है, इतना याद रखिएगा। जो आपकी अगुलहास है हिंद महासागर की है और बेंगुइला अटलांटिक की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगापुर का पहला इंटरनेशनल क्रिकेटर जो कि आईपीएल में पार्टिसिपेट करने जा रहा है। तो सिंगापुर का पहला ही क्रिकेटर है जो आईपीएल में पार्टिसिपेट करेगा, नाम क्या है इनका? टिम डेविस। बस इतना याद रखिए, टिम डेविड सिंगापुर के पहले इंटरनेशनल प्लेयर हैं जो कि इंडियन प्रीमियर लीग में पार्टिसिपेट करेंगे। तो टिम डेविड का नाम याद रखिएगा।
ये देख लीजिए फोर्टीन एडिशन का जो आईपीएल होने जा रहा है 2021 में, उसमें पार्टिसिपेट करेंगे रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की तरफ से टिम डेविड, सिंगापुर के प्लेयर हैं, फर्स्ट इंटरनेशनल प्लेयर हो गए सिंगापुर के, जो कि आईपीएल में खेलेंगे। सिंगापुर आप यहाँ देख लीजिए मैप में, ये है सिंगापुर। वर्ल्ड का largest floating solar power plant कहाँ बन रहा है? सिंगापुर में बन रहा है। कैपिटल क्या है? सिंगापुर सिटी। करेंसी क्या है? सिंगापुरी डॉलर। प्रेसिडेंट कौन है? हलीमा याकूब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काउंटर पॉइंट रिसर्च रिपोर्ट के हिसाब से स्मार्टफोन मार्केट में मामले में इंडिया की रैंक क्या है? तो इंडिया सेकंड प्लेस पे है, फर्स्ट है चाइना। देखिए स्मार्टफोन यूजर्स की अगर बात की जाए तो इंडिया सेकंड लार्जेस्ट है, हमेशा याद रखिएगा, फर्स्ट है चाइना। हालांकि जो काउंटर पॉइंट रिसर्च रिपोर्ट है 2021 के लिए जारी हुई है, इसमें बताया गया है कि 2021 के दौरान इंडिया में 173 मिलियन यूनिट्स स्मार्टफोन के बिके हैं, जो कि लास्ट ईयर से 14% अधिक है। तो इंडिया सेकंड बिगेस्ट मार्केट है स्मार्टफोन की आफ्टर चाइना। 2020 में ही इंडिया ने कई सारी कंट्रीज को, कई सारे कॉन्टिनेंट्स को पीछे छोड़ दिया था। अब इंडिया जो है वर्ल्ड में सेकंड हाईएस्ट मार्केट है, लार्जेस्ट मार्केट है स्मार्टफोन की, इतना याद रखिएगा। 14% की year on year growth rate देखी गई है, 173 मिलियन यूनिट्स सेल हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायना अवार्ड कितने इंडियंस को इस बार चुना गया है? तो 5 लोगों को चुना गया है डायना अवार्ड के लिए। बस इतना ही देखिए, 5 अशोका यंग चेंज मेकर्स को इंडिया से चुना गया है डायना अवार्ड के लिए। ये अशोका यंग चेंज मेकर्स कौन है जो कि डायना अवार्ड के लिए चुने गए हैं? ये हैं पांचों लोग। पांचों लोगों के नाम बता रखिए, बस इतना ही देखिए। डायना अवार्ड के लिए कितने लोगों को चुना गया है इंडिया से? 5, अशोका यंग चेंज मेकर्स। अच्छा, डायना अवार्ड किस लिए दिया जाता है? देखिए, ह्यूमैनिटेरियन वर्क करते हैं या फिर सोशल एक्शन करते हैं जो यंग लोग, उनको डायना अवार्ड दिया जाता है। तो डायना अवार्ड 9 टू 25 यानी 9 से लेकर 25 वर्ष के आयु के लोगों को दिया जाता है, खास करके यंग पर्सन को, प्रिंस ऑफ वेल की याद में, यानी कि यूके द्वारा ही दिया जाएगा। प्रिंस ऑफ वेल है तो फिर यूके द्वारा होगा। सोशल वर्क के लिए दिया जाता है यंग पर्सन को डायना अवार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीन लॉक हाल ही में निधन हो गया, कहाँ से बिलोंग करते थे? यूके से। जाने माने ब्रिटिश कॉमेडियन ये हैं सीन लॉक, देखा होगा आपने, मेरे ख्याल से आपने मूवी देखी हुई जेम्स बॉन्ड, शायद आपको उसमें दिखाई पड़ा हो। हाँ, ब्रिटिश कॉमेडियन सीन लॉक का निधन हो गया। तो बस इतना ही याद रखिए, सीन लॉक ब्रिटिश कॉमेडियन थे, हाल ही में इनका निधन हो गया। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है, आई होप कि आप इनका जवाब दे पाएंगे। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय एंड जय हिंद।